बार बार नज़र लगती हो तो कौन सा रुद्राक्ष पहने ये सवाल हमारे सब्सक्राइबर ने पूछा है नज़र लगने की बातें क्या होती है जैसे आप कोई अच्छा काम कर रहे हैं जिन्दगी में उन्नती कर रहे हैं और किसके नज़र लगती है और आपके अबनाती शुरू हो जाती है अपका बिजनस अच्छा काता चल रहा है धन कमा रहे हैं नज़र लगे किसी की और बिजनस डाउना शुरू हो जाता है इसलिए लोग नज़र उतारने के लिए नज़र मट्टू लगाते हैं आपने देखा होगा, निमूज लटका देंगे, मिर्चिल लगा देंगे, या आपके उपर नजर लग रहे हैं, तो नजर उतारने के लिए भी विधिया होती हैं, लेकिन इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि ऐसे कों सा रुद्राक्स है, जो कि अधि बार बार नजर लगत नजर दी बार बार आपके लगती हैं, तो एक बहुत कारगर रुद्राक्ष होता है, दस मुखी, टन मुखी रुद्राक्ष, जो कि रिप्रेजेंट करता है भगवान नारण, विष्णो को, एकिष्ण अवातार को, तो भगवान नारण की जिसको उपने क्रिपादिष्ट सकते हैं, बूरी नजर उसे बचा सकते हैं, दुरवटनों से बचा सकते हैं, आपदाव से बचा सकते हैं, उसके बाद होता है आपका चोधा मुखी रुद्राक्ष, वो है हनुमान कवच, हनुमान कवच एक ऐसा कवच है, जो कि आप धारन करते हैं, ये चोधा मुखी रु तो जो हनुमान जालिसा में लिखा हुआ है चीजे, वो आपको घटित होना डगती है। भूत, प्रेज, पिसाज, निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। तो जो हनुमान जालिसा पढ़ने से, पार्ट करने से फल मिलता आपको, चोदह मुखी रुद्रैक्स The 14 मुखी रुद्रैक्स पहनेंगे तो, वो ही आपको फल मिलने वाला है। ज़़ि नजर लगनें कारण में आपकी स्वास्ति की हानी होती है, तो आप 16 मुखी 60 मुखी रुद्रैक्स के मारवट भी सो सकते हैं। जदि नजर लगने करने में आप कारून, शरीर और मन दोनों रोग रस्त हो गये हैं, मांसी के तनाव के शिकार हो गये हैं आप, डिप्रेसन के शिकार हो गये हैं आप, उतावला पन के शिकार हो गये हैं आप, या शरीर में ख्या रोग, टीवी, कैंसर, आधी मारत्म के रोग आपको हो जाए असाथ्य हो जाए और डॉक्टर समझ नहीं पाए कि अब हो क्या रहा है ये नजर लगने कारण हो जाता है कुछ लोग तांत्रिक विधी से इस वकार से आपको नुकसान पहरने कोशिश करते हैं वो अपने ही लोग होते हैं देखे कोई अंजान अदमी तो जगडे होते हैं तब यहां ये नजर तथा ये तंत्र विध्या का लोग दरत उपयोग करते हैं अपने आपको बचाने के लिए अपने आपको रक्षा करने के लिए नजर से बचने के लिए या तांत्री विध्यों से बचने के लिए आप यो बताये मैंने आपको 10 मुखी ग्यारा मुखी, चोदा मुखी और सॉला मुखी, ये चार रुदराक्ष को आप जोड के पहनेंगे, तो आपको अभुत पुरुन शक्ति मिलेगी, और अपने आपको बजाने की आप में बुद्धे भी आएगी और समझ भी आएगी, अगले वीडियो में और एक नई चीज लेकि आपको समक्स प्रसूत हों में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद और जय भारत.